नमस्कार आप देख रहे हैं लुक मीडिया उत्तरप्रदेश की योगी सरकार के कोरोना से लड़ने की तैयारियों के दावों की पोल एक के बाद एक खुलती जा रही है ललितपुर के तालवेट से एक वीडियो बारल हो रही है जिसे एक युवापत्रकार अंशल दूबे ने खुद रिकॉर्ड किया है मैं CMO नहीं हूं CMO कहते मैं DM नहीं हूं लेकिन यहाँ पर प्यास से मर रहे हैं तो कौन बचाएगा इसको आप लोग देख रहे हैं देखिए छोटे छोटे बच्चे है मेरी आवाज चार दिन से चला दे मेरा गलग डब गया है मुझे पीने को कल से पानी नहीं मिला है यह बच्छे बेटा पानी कब से नहीं मिला? कल से, आपको पानी कब से नी मिला, किसको पानी नी मिला, किसी को पानी नी मिला, यहाँ पे बाडर कूलर बंदे, किसी को भी कल से पानी नी मिला है, यह सारे लोग हमारे हिस्से का भी पानी पी रहे हैं, बाहर जाते हैं तो कहते हैं फाईया लिख देंगे, आबाज आजब तक मारोगे अभी आबाज जब तक निकल दी जब तक आबाज अठाएंगे टीम साफसे पाच वार सिकाये तो सिया वो साफसे पल पल सिकाफ कर रहें लेकिन फिर भी ये बच्चे छोटे छोटे प्यास से बिलख रहे योगी सरकार ये जंगर राज मिटाओ बंद करो क्यों अत्याचारिय कोरोना से पेसेंट मर रहे हैं ऐसे ही पेसेंट मर रहे हैं कोरोना से ये बिचारे भूप प्यास से बिलख रहे चार-चार साल दो-दो साल के बच्चे हैं दो-दो दिन से ने पानी नहीं मिलना सालो क्यों मेरे हिस्से का पानी पी रहे हो इन बच्चों के हिस्से का पानी क्यों पी रहे हो सालो प्रश्टाचारियों जंगर राज खतम करो जैसाले प्रशाशन के सारे अत्कारी प्रश्टे इन पे कारवाई जरूर हो प्रदेश में रामराज्य का दावा करने वाली सरकार ने ना काम ज़स्ता संभाली है ना ही मामली स्वास सुधाएं मौया करवा पा रही है पूरा प्रशाशन राम मंदिर बनाने में लगा है क्योंकि ऐसा लगने लगा है कि अब सब कुछ राम के भरोसे ही है क्योंकि इस सरकार से तो कुछ हो नहीं पार